नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. Bihar में शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करने के लिए Bihar सरकार लगातार कड़े कदम उठा रही है और इसी सिलसिले में अब शराबबंदी मामलों में जितने भी केसेस पेंडिंग पड़े थे उनकी सुनवाई के लिए Bihar सरकार ने स्पेशल कोर्ट्स का गठन किया है और साथ ही इन कोर्ट्स में जजों की नियुक्ति भी कर दी गई है। यानी कि जितने भी को, कोर्ट में केसेस अब तक पेंडिंग थे शराबबंदी मामलों से जुड़े हुए, उनकी सुनवाई अब जल्द से जल्द होगी और साथ ही जो भी लोग दोषी पाए जाएंगे उनके खिलाफ कार्रवाई भी अब की जाएगी। शराबबंदी मामलों के त्वरित निष्पादन और इस मामले में दोषियों को शीघ्र सजा दिलाने के लिए सरकार ने कोर्ट्स में लंबित पड़े मामलों की सुनवाई के लिए शनिवार को विशेष कोर्ट का गठन कर दिया है। सामान्य प्रशासन विभाग ने सभी चौहत्तर कोर्ट में जजों की तैनाती भी कर दी है। पटना में अपर जिला सत्र न्यायाधीश राजीव रंजन कुमार को शराबबंदी के लिए विशेष कोर्ट का जज बनाया गया है। बता दें कि अलग अलग न्यायालयों में शराब से जुड़े लंबित मामलों की संख्या करीब एक लाख अस्सी हजार के आसपास पहुंच गई है। इसमें सबसे ज़्यादा मामले जिला और अनुमंडल स्तरीय न्यायालयों में लंबित हैं। विशेष कोर्ट में अब इन मामलों की सुनवाई होगी। हाल ही में शराबबंदी को लेकर सख्त हुई सरकार ने हाई कोर्ट की सहमति मिलने के तत्काल बाद विशेष अदालत के लिए जिलों में कार्यरत अपर जिला सत्र न्यायाधीशों को विशेष जज के तौर पर अधिसूचित किया है। गौरतलब है कि तेज़ी से शराबबंदी के मामलों से जुड़े केसेस के बढ़ने की वजह से ये जो स्पेशल कोर्ट है वो बनाए गए हैं और इसे लेकर के अब Bihar सरकार जो है वो काफ़ी सख्त नज़र आ रही है और इसी वजह से अब जो ये स्पेशल कोर्ट्स है उनमें जजों की नियुक्ति भी कर दी गई है और शीघ्र अतिशीघ्र जितने भी मामले होंगे उनकी सुनवाई की जाएगी और जो लोग भी दोषी पाए जाएंगे उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा आपको बता दें कि मुख्यमंत्री की समीक्षा बैठक के बाद से पुलिस प्रशासन भी जो है वो लगातार सख्त नज़र आ रही है, ताबड़तोड़ छापेमारी की जा रही है और जितने भी शराब तस्कर हैं और शराब का गैरकानूनी धंधा करने वाले लोग हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है, उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है और लगातार शराबबंदी कानून को अच्छे से लागू करने के लिए Bihar सरकार जो है वो प्रयासरत है। आपको बता दें कि nitish kumar इस वक्त अपनी आ, समाज सुधार अभियान पर है और इस दौरान भी वो शराबबंदी के मुद्दे को जोर शोर से उठा रहे हैं। वो लोगों से शराब ना पीने की अपील कर रहे हैं और महिलाओं को अपने आसपास लोगों को शराब ना पीने देने के लिए भी प्रेरित कर रहे हैं। और ऐसे में अब Bihar सरकार ने एक और कदम उठाया है शराबबंदी कानून को अच्छे तरीके से लागू करने के लिए, वो ये है कि स्पेशल कोर्ट्स का गठन किया गया है और इनमें जजों की नियुक्ति की गई है ताकि जितने भी लंबित मामले हैं शराबबंदी कानून से जुड़े हुए उनकी सुनवाई जल्द से जल्द हो सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए The India Top के साथ। धन्यवाद।